Hello Friends, कैसे हैं? आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ kashmiri Masala Chicken, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी। एक बार इस तरह से बना कर देखिएगा, मज़ा आ जाएगा आपको बना के। तो चलिए फिर देख लेते हैं किस तरह से बनाना है। इधर गैस की फ्लेम ऑन करके मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दिया है और एक कप इसमें ऑयल डाल देंगे। आप जो भी ऑयल यूज़ करते हैं वो डालिएगा। अब इसमें हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे। एक बड़ी इलायची, चार से पाँच छोटी इलायची डालेंगे, एक इंच टुकड़ा दालचीनी, लौंग डालेंगे चार से पाँच और दो से तीन तेज पत्ता डाल देंगे हम। मसाला मेरा चटकने लगा है। अब इसमें हम डाल देंगे तीन मीडियम साइज की प्याज। इसको मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। अब इसे हमें लाइट गोल्डन करना है प्याज को। और गैस की फ्लेम हाई रखेंगे और लगातार इसको हम चलाएंगे। अब इसमें हम डाल देंगे नमक एक टीस्पून, जिससे कि प्याज हमारी जल्दी से फ्राई हो जाए। प्याज को हम लगातार चलाते रहेंगे। प्याज मेरी लाइट गोल्डन हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर। तो दो मीडियम साइज का टमाटर मैंने ले लिया था, इसे भी मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। अब प्याज के साथ टमाटर को भी हम चलाते रहेंगे और टमाटर को चलाकर ही हमें इसे सॉफ्ट करना है। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। तो ये देखिए टमाटर भी मेरा सॉफ्ट हो गया है। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे पीसे हुए। तो एक टीस्पून हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि कश्मीरी बना रहे हैं तो इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ज़्यादा डाले पड़ेगा। तो आगे भी हमें कम अगर लगेगा तो हम थोड़ा सा और डालेंगे इसमें। एक टीस्पून हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और दो टीस्पून हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। हाफ एक टीस्पून हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी भी इसमें ज़्यादा थोड़ा जाता है। जीरा पाउडर डालेंगे एक टीस्पून। ये मैंने हरी मिर्ची ले लिया है पाँच से छः, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालिएगा। अब एक बार इस तरह से हम मसालों को मिला लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जिससे कि हमारे मसाले में कच्चापन ना रहे और अच्छे से कुक हो जाए। तो हाफ कप हमने पानी इसमें डाला है और गैस की फ्लेम मैंने हाई रखा है।
अब इसमें हम डाल देंगे एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और लगातार इसको हम चलाएँगे। अदरक लहसुन को भी हमें भूनना है। बहुत इजी है बनाना और टेस्टी बहुत ही होता है। हाई फ्लेम पे मैंने मसाले को भून लिया है। ये देखिए ऑयल भी सेपरेट हो गया है। अब ये देखिए कश्मीरी लाल मिर्च मुझे कम लग रही थी तो मैंने हाफ टी स्पून और डाल दिया है। अब ये देखिए मसाला भी मेरा बिल्कुल अच्छे से हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून बिरयानी मसाला। आपके पास जिस ब्रांड का हो उस ब्रांड का डाल दीजिएगा, मैंने शान का डाला है। अब इसमें हम डालेंगे चिकन। तो ये मैंने 800 ग्राम चिकन लिया, अच्छे से इसको वॉश कर लिया था और जो बड़ी पीसेस थी उस पर मैंने चाकू से कट लगा दिया है। अब मसालों को हम चिकन के साथ में भूनेंगे और गैस की फ्लेम हाई रखेंगे। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप प्याज और टमाटर की क्वांटिटी बढ़ा दीजिएगा। तीन लिया मैंने प्याज, तो आप पाँच ले लीजिएगा। हम इसमें ग्रेवी कम लगाएँगे तो इसलिए हमने प्याज और टमाटर कम लिया है। अब चिकन को मसाले के साथ में अच्छे से भुनाई हो गई है। गैस की फ्लेम मैंने हाई रखा है। लगातार इसको चलाते रहिएगा। बहुत ही प्यारी सी खुशबू आना शुरू हो गई है। थोड़ा सा अलग टेस्ट होता है इस चिकन का, तो इस तरह से एक बार आप बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। अब इसमें हम डालेंगे दही। हाफ कप मैंने दही लिया है, इसको अच्छे से मैंने बीट कर लिया था।
अब दही के साथ में हम चिकन को मिला लेंगे अच्छे से और गैस की फ्लेम लो कर देंगे क्योंकि मैं मैंने दही डाला है इसमें। तो एक से दो मिनट हम लो फ्लेम पे करेंगे, उसके बाद हम हाई फ्लेम कर देंगे। फिर लगातार इसको हम चलाते रहेंगे। ये देखिए दही के साथ में अच्छे से भुनाई हो गई है। अब गैस की फ्लेम को हम हाई कर देंगे, जिससे कि जो दही का पानी है ना अच्छे से खुश्क हो जाए। इस चिकन में मसाले बहुत कम पड़ते हैं पीसे हुए। अब इसमें हम डालेंगे पानी एक कप, क्योंकि अभी हमें थोड़ा सा चिकन को गलाना है। आधा चिकन तो आपकी भुनाई में गल जाएगा और थोड़ा सा हमें बस गलाना है। तो पाँच से छः मिनट बस हम इसको कवर करके पकाएँगे low flame low to medium flame पे। ये देखिए पाँच से छः मिनट हो गया। अब चिकन मेरा अच्छे से गल भी गया है और हमारी ग्रेवी भी बन गई है। इससे ज़्यादा आपको ग्रेवी चाहिए तो थोड़ा सा पानी और ऐड कर दीजिएगा। अब इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला पाउडर, क्योंकि चिकन मेरा बिल्कुल रेडी हो चुका है। और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया डालकर एक बार फिर से इसको हम मिलाएँगे चिकन के साथ में। बहुत ही प्यारी सी खुशबू आ रही है। यदि धनिया और गरम मसाला मैंने डाला है जो, उसको अच्छे से मिला दिया और ये कुक भी हो चुका है। तो थोड़ा सा धनिया और हम डाल देंगे ऊपर से अब गार्निशिंग के लिए। और गैस की फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इसको हम सर्व करेंगे दस मिनट बाद। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा बहुत ही ज़बरदस्त सा kashmiri Masala Chicken बनकर तैयार हुआ है। इसे पूड़ी पराठे के साथ खाइए तो मज़ा आ जाएगा। तो कैसी लगी मेरी रेसिपी, इसे बनाइए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि kashmiri chicken आपको कैसा लगा। नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.